हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज की वीडियो डिस्कस करेंगे हम छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कि छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी का जो Enrollment Form होता है, जो नामांकन रजिस्ट्रेशन होता है दोस्तों, वो किस तरह से हमको करना है नामांकन का registration. UG BA B com B S C या PG M A M com M S C के फर्स्ट ईयर में अगर आपने दो हज़ार इक्कीस इक्कीस में जो कि एडमिशन लिया है और दोस्तों हमको नामांकन रजिस्ट्रेशन करना होता है, तो नामांकन रजिस्ट्रेशन कैसे करना है मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो के माध्यम से समझाने वाला हूँ। पूरा रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक आपको कंप्लीटली सिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना है जिससे आपको अच्छी समझ में आ सके, और कोई भी डाउट हो दोस्तों तो कमेंट जरूर करना। और अगर आपने इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जो भी आपके डाउट है मैसेज के द्वारा पूछ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पर आ जाना होगा और गूगल पर आने के बाद में आपको सर्च करना होगा सर्च बार में Chhindwara university, C double H I N D W A R A university. तो छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी आपको गूगल में सर्च करना है और जैसे ही आप सर्च करोगे दोस्तों तो आपके सामने फर्स्ट नंबर पर ही एक लिंक दिखाई देता है छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी, और ग्रीन कलर में आपको दिखाई देगा दोस्तों C U C dot M P online dot G O V dot in. तो दोस्तों आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के लिए आपको इसी लिंक यानी कि फर्स्ट लिंक का यूज करना है, तो इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना होगा। ओके, जैसे ही दोस्तों आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक नया इंटरफेस आने लगेगा जो कि हम छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर विजिट कर जाएंगे। ओके, इसके बाद में दोस्तों आपके सामने तीन जो कि लिंक आएंगे, एक एनरोलमेंट का आएगा, एक एग्जामिनेशन का आएगा, एक काउंटर बेस एप्लीकेशन का आएगा। तो दोस्तों हमको एग्जामिनेशन वाले लिंक पर क्लिक कर देना होगा। तो दोस्तों इसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर कुछ लिंक्स आपको दिखाई देंगे, लेकिन हमको इन लिंक्स का यूज नहीं करना है। हमको थोड़ा सा नीचे आना है और जैसे ही हम दो थोड़ा सा नीचे आते हैं तो दोस्तों हमको यहाँ पर दिखाई देता है एनरोलमेंट फॉर्म रेगुलर। क्या दिखाई देता है? Enrolment form regular. तो यहीं से हमको रजिस्ट्रेशन करना है। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए दोस्तों इसके जस्ट नीचे एक लिंक दिखाई देता है enrolment registration form for UG PG other. तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए हमें इस लिंक का यूज करना है। इसी के जस्ट नीचे अप्लाई लिखा है तो अप्लाई पर क्लिक करना होगा। ओके, लेकिन दोस्तों अगर आपने B Ed, B A, B Ed, B S C, B Ed, M Ed, B P Ed में अगर एडमिशन लिया है और उसका रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, नामांकन रजिस्ट्रेशन, तो आपको थर्ड वाली लिंक का यूज करना है और यहाँ से अप्लाई पर क्लिक कर देना होगा। प्रोसेस सभी का सेम रहने वाला है। ओके, इसके बाद दोस्तों आप पेमेंट कर देते हो, पेमेंट करने के बाद रिसिप्ट लेना भूल जाते हैं और आप चाहते हैं बाद में रिसिप्ट निकालना, तो दोस्तों आप रिसिप्ट निकाल सकते हैं सेकंड वाली लिंक से। ओके, तो बी you print receipt या एनरोल स्टेटस भी अगर आप देखना चाहते हैं, अपने नामांकन का स्टेटस देखना चाहते हैं जनरेट हुआ है या नहीं हुआ है, तो भी आप इसी लिंक से तो कि चेक कर पाएंगे। ओके, तो रजिस्ट्रेशन करना है तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ओके, यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर हमको अपनी हायर एजुकेशन की आईडी डालनी, यानी कि अगर आप यूजी के स्टूडेंट हैं तो बारह डबल जीरो से जो रजिस्ट्रेशन नंबर स्टार्ट होता है वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर डालना है। अगर दोस्तों आप पीजी के स्टूडेंट हैं तो जो बाईस डबल जीरो से रजिस्ट्रेशन नंबर स्टार्ट होता है वो यहाँ पर आपको फिल करना होगा। ओके, इसके बाद जो कैप्चा कोड दिया गया है एट प्लस टू टेन होता है, वो इस तरह से आपको फिल करना है। और इसके बाद में नीचे लिखा है ग्रीन कलर में सर्च एडमिशन डिटेल्स, तो आपको यहाँ पर सर्च एडमिशन डिटेल्स डालनी होगी। तो चलिए दोस्तों एक कैंडिडेट का मैं यहाँ पर डाल देता हूँ जिससे आपको अच्छे समझ में आ सके। कोई भी डाउट हो कमेंट करना, साथ ही वीडियो को शेयर कर दीजिए और मैं आपको पूरा प्रोसेस अच्छे से समझाऊंगा, तो शेयर करना है सभी दोस्तों के साथ, साथ ही लाइक कर देना, डाउट हो तो कमेंट करना। ओके,
तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने एक कैंडिडेट का यहाँ पर आप एक कैंडिडेट का यहाँ पर डाल दिया है रजिस्ट्रेशन नंबर। तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या क्या दिखाई देगा। देखिए Chhindwara यूनिवर्सिटी का हम, हम जो ओपन हो चुके हैं Enrollment Form के ऊपर। ओके, देखिए हायर एजुकेशन आईडी दिखाई देगी आपकी, जो भी हायर एजुकेशन आईडी होती है, और आपने एजु जो कि एडमिशन कब लिया है वो एडमिशन का डेट आपको दिखाई देगा। आपने किस जिले में जो कि एडमिशन लिया है, कॉलेज का नेम दिखाई देगा आपका, और प्रोग्राम नेम यानी कि आपने किस कोर्स में एडमिशन लिया है, एडमिशन टाइप, और आपका जो ब्रांच नेम क्या रहने वाला है वो आपको दिखाई देगा। ओके, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर मीडियम, मीडियम में आपको जो भी आपका मीडियम है हिंदी इंग्लिश यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। तो जो भी आपका मीडियम होता है, हिंदी होता है तो हिंदी और इंग्लिश होता है इंग्लिश। और दोस्तों यहाँ पर जो भी मीडियम सेलेक्ट करोगे वही आपका हमेशा के लिए रहेगा, यानी कि आप फिर से बाद में इसको चेंज नहीं कर पाएंगे। ओके, तो ध्यानपूर्वक करिए। इसके बाद में पर्सनल डिटेल्स आपकी दिखाई देगी। देखिए आपका फर्स्ट नेम दिखाई देगा, लास्ट नेम दिखाई देगा। ओके, अब यहाँ पर दिखाई दे रहा है नेम इन हिंदी, तो नेम इन हिंदी में आपको अपना पूरा नाम डालना है, हिंदी में डालना है। जैसा कि इस तरह से आपको अपना नाम हिंदी में डालना है। ओके, इस तरह से आपको अपना नाम हिंदी में डालना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ दी गई है, फादर्स नेम दिया गया है, एमपी डोमिसाइल पर एस होगा, मदर्स नेम, यहाँ पर सारी डिटेल्स आपकी दिखाई देगी। यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना नेशनल नेशनलिटी इंडियन और रिलीजन हिंदू सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप कुछ भी चेंजिंग नहीं कर पाएंगे। इसके बाद देखिए एड्रेस आ जाता है आपका, एड्रेस में जो भी आप एडिट करना चाहते हैं कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर बाय डिफॉल्ट एड्रेस आएगा, जो भी आपने रजिस्ट्रेशन किया था, जब आपने काउंसलिंग की थी, काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन किया था, उस टाइम पर जो भी डाटा फिल किया था वो यहाँ पर शो करेगा। ओके, इसके बाद देखिए अदर्स डिटेल्स, अदर्स डिटेल्स में आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दिखाई देगी। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है और दोस्तों इसके बाद बैंक डिटेल, बैंक डिटेल भी आपको फिल करनी होगी। ओके, तो बैंक डिटेल में आपको क्या फिल करना है, बैंक डिटेल में यहाँ पर लिखा है एंटर आईएफएससी कोड, तो यहाँ पर आपको अपना आईएफएससी कोड डालना है। जैसे ही आप यहाँ पर आईएफएससी कोड डालोगे एक प्रोसेसिंग होगी और दोस्तों प्रोसेसिंग होने के बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर हमारी कुछ ऑप्शंस हैं वो और ओपन होकर आ जाएंगे। देखिए यहाँ पर हमको अपना बैंक का नाम फिल करना है, ब्रांच का नाम फिल करना है, एड्रेस डालना है, अकाउंट होल्डर नेम डालना है और यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डाल दीजिए और कंफर्म अकाउंट नंबर में आपको फिर से अकाउंट नंबर डाल देना है। तो ये अकाउंट नंबर की आपकी सारी प्रोसेस डालनी है आपको। ओके, इसके बाद में previous education details, previous education detail आपने क्या प्रीवियस में किया, अगर आप पीजी कर रहे हैं तो आपने यूजी किया होगा, ग्रेजुएशन किया होगा। और दोस्तों अगर आप पीजी ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आपने ट्वेल्थ पास किया होगा, तो ट्वेल्थ क्लास की यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको फिल करनी होगी। ओके, यहाँ पर प्रीवियस रोल नंबर और आपको यहाँ पर अपनी परसेंटेज डालनी है, किस यूनिवर्सिटी से किया है और पासिंग ईयर क्या रहने वाला है वो यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, इस वाले कॉलम में एलिजिबिलिटी माइग्रेशन ट्रांसफर सर्टिफिकेट, यहाँ पर आपको अपना टीसी यानी कि ट्रांसफर सर्टिफिकेट या अगर आपके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट होता है तो उसका नंबर यहाँ पर आपको डालना है। टीसी का नंबर भी डाल सकते हैं, माइग्रेशन का नंबर भी डाल सकते हैं। अब दोस्तों इसमें थोड़ा सा नीचे आना है तो अपना फोटो दिखाई देगा, सिग्नेचर दिखाई देगा, फोटो सिग्नेचर को आप चेंज नहीं कर पाएंगे। इसके बाद इनक्लोरेसेस पर आपको टिक करने हैं, तो proof of date of birth पर टिक करना है, मार्कशीट पर आपको टिक करना है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट पर टिक करना है। ओके, एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पर ओनली उन्हीं कैंडिडेट को करना, करना है जो पीजी कर रहे हैं, और पीजी अगर आप अदर स्टेट के स्टूडेंट हैं या आपने सीबीएसई बोर्ड से किया है टेंथ जो ट्वेल्थ क्लास, तो आपको एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट करना है। लेकिन अगर आप यूजी कर रहे हैं और एमपी बोर्ड से आपने ट्वेल्थ किया है तो आपको एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट पर टिक नहीं करना है। ओके, इसके बाद ट्रांसफर सर्टिफिकेट पर टिक करना है और इसके बाद डिक्लेरेशन पर यहाँ पर टिक करना है। इसके बाद यहाँ से सबमिट कर देना होगा। तो सबमिट करने से, सबमिट करने से पहले आप अपना फॉर्म एक बार देख लीजिए, अगर कोई भी गलतियाँ हो जाती हैं तो अभी आप चेंजिंग कर पाएंगे। ओके, तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने फॉर्म को सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख लीजिए अच्छे से एक बार आप देखिए, यहाँ पर आप एप्लीकेशन स्टेटस, एप्लीकेशन स्टेटस में दिखाई देगा application is pending for payment, यानी कि अभी हमने पेमेंट नहीं किया है। और यहाँ पर हमारा एप्लीकेशन नंबर दिखाई देगा, सी एन से स्टार्ट होता है एप्लीकेशन नंबर। तो इस एप्लीकेशन नंबर को कहीं पर अच्छे से लिख कर रख लीजिए, क्योंकि फ्यूचर रेफरेंस में हमारा जो फ्यूचर रेफरेंस में बहुत ज़्यादा काम आने वाला है एप्लीकेशन नंबर। ओके, अब यहाँ पर देखिए फीस कितनी लगने वाली है, दो सौ रुपये हमारी फीस रहेगी और चालीस रुपये पोर्टल चार्ज। तो इसलिए हमारा टोटल फीस रहने वाला है दो सौ चालीस रुपये। आपको कितना पे करना होगा, दो सौ चालीस रुपये पे करना होगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली सबसे नीचे आना है और इसको एक बार अपनी सारी डिटेल्स को चेक कर लीजिए, जिससे क्या है आपको अगर अब भी कोई भी गलती है तो आप इसको फिर से एक बार एडिट कर सकते हैं। ओके, अगर एक बार अगर आप पेमेंट कर दोगे तो पेमेंट होने के बाद आप इसको एडिट नहीं कर पाएंगे। देखिए सबसे लास्ट में दिखाई देगा प्रोसेड टू पेमेंट, तो प्रोसेड टू पेमेंट पर आपको क्लिक करना है तो आपका पेमेंट हो जाएगा। ओके, पेमेंट होने, पेमेंट करने के लिए आपके पास credit card, net banking, debit card या जो भी माध्यम आता है वहाँ से आप पेमेंट कर दीजिए, कि उसके माध्यम से पेमेंट करना चाहते हो तो वहाँ से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं पेमेंट होने के बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हमारा बारकोड आ जाएगा। बारकोड होने के बाद में देखिए एप्लीकेशन स्टेटस दिखाई देगा, application is pending for approval by college. तो हमारा एप्लीकेशन सक्सेस हो चुका है, हमारा पेमेंट हो चुका है, दो सौ चालीस रुपये हमने पेमेंट कर दिया है। और पेमेंट होने के बाद में अब इसका क्या करना है दोस्तों, हमको प्रिंट आउट निकालना है, इसका प्रिंट निकालना है। और प्रिंट निकालने के बाद में इसको अपने कॉलेज में जा कर के सबमिट करना है। और कॉलेज में जाकर के सबमिट होने के बाद आठ से दस दिन के अंदर आपका अप्रूव हो जाएगा फॉर्म। और अप्रूव होने के बाद में आपका एनरोलमेंट नंबर होगा वो जारी कर दिया जाएगा। और जैसे ही आपका एनरोलमेंट नंबर जारी होता है तो यहाँ पर ग्रीन कलर में लिख कर आ जाएगा योर एनरोल नंबर इज, और जो भी आपका नंबर होगा वो नंबर यहाँ पर दिखाई देगा। ओके, सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। कोई भी डाउट हो कमेंट करना, इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना। वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।